हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका exam study with sangeeta में। दोस्तों, Railway Exam Special GK की इस सीरीज़ में आपका स्वागत है और ये वीडियो नंबर थर्ड है आज। इससे पहले हमने दो वीडियो और अपलोड किए हैं, यदि आपने वे नहीं देखे हैं तो आप उन्हें प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में हम Railway की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को यहाँ पर कवर करेंगे। ये वीडियो आपके लिए आने वाली ALP, RPF, NTPC, group D और टेक्नीशियन की परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगी। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा, वहाँ हमने मोस्ट इम्पॉर्टेंट और जो क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं वही हमने यहाँ पर कवर किए हैं। वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। संथालों ने अंग्रेजों से विद्रोह कब किया था? सही आंसर है 30 जून 1855 को, और इसका नेतृत्व किया था सिंधु, कानू, चांद और भैरव ने। बंगाल का स्थायी बंदोबस्त किनके समय में किया गया? सॉरी, किनके साथ किया गया? तो ये किया गया जमींदारों के साथ। बंगाल का स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ? तो बंगाल का स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू हुआ था। ब्रिटिश काल में प्रथम पर्वतीय स्थल कौन सा बना? तो ब्रिटिश काल में प्रथम पर्वतीय स्थल बना था शिमला। ब्रिटिश काल में भारत की राजधानी क्या थी? तो ब्रिटिश काल में भारत की राजधानी थी दोस्तों शिमला, ठीक है, शिमला। महात्मा गांधी की दांडी यात्रा कब आरंभ हुई? तो महात्मा गांधी की दांडी यात्रा 12 मार्च 1930 ईस्वी से शुरू हुई, ठीक है, 80 सत्याग्रहों के साथ। देखिए यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, शिमला ये राजधानी लिखी है। देखिए अभी राजधानी वर्तमान में क्या है? दिल्ली। दिल्ली से पहले थी कोलकाता और कोलकाता से पहले शिमला, क्योंकि यह ठंडा प्रदेश है, ठीक है, इसी कारण से। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुस्लिम लीग की स्थापना हुई दोस्तों 30 दिसंबर 1906 में, बांग्लादेश के ढाका में हुई थी। और आगा खां, सलीमुल्लाह आगा खां और मोहम्मद अली जीना ये सब साथ में थे इसके प्रमुख नेता। किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ? तो सही आंसर है 1916 लखनऊ अधिवेशन। मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया? तो इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, 16 अगस्त 1946 ईस्वी को, ठीक है, ग्रेट कलकत्ता दंगा भी कहते हैं। भारतीय संविधान सभा का निर्माण किस योजना के अंतर्गत किया गया? सही आंसर है कैबिनेट मिशन योजना, नवंबर 1946 में आई थी। भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? तो भारत के अंतिम वायसराय का नाम है लॉर्ड माउंटबेटन।
संविधान सभा में निर्धारित कुल संख्या क्या है, यानी कि सदस्यों की संख्या? तो सही आंसर है 389, जिसमें दो सौ बानवे राज्यों से प्रतिनिधि हैं और तिरानवे देसी रियासतों से और चार चीफ कमिश्नरी। कबीर के गुरु कौन थे? तो कबीर के गुरु का नाम है रामानंद। ठीक है। स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों होता है? देखिए प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला होता है। देखिए कहीं भी कलर की बात आ जाए, ठीक है, ये क्वेश्चन जो बनता है ये फिजिक्स का क्वेश्चन है दोस्तों। कलर की, समुद्र जैसे नीला दिखता है, तो कलर की बात आए तो याद रखना वो प्रकाश का प्रकीर्णन ही अधिकतर 99% उसका आंसर होता है। ठीक है, चलिए, ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है, सही आंसर है सौर ऊर्जा। राष्ट्र निर्माण में बाधा डालता है, तो राष्ट्र निर्माण में बाधा डालता है सांप्रदायिकता। कारगिल संघर्ष के दौरान भारतीय सेना ने कौन सा ऑपरेशन चलाया था? तो इसका नाम है ऑपरेशन विजय। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। भारत में संपूर्ण क्रांति का आह्वान किस नेता ने किया था? तो संपूर्ण क्रांति का आह्वान जयप्रकाश नारायण ने किया था। ठीक है, जयप्रकाश नारायण। ये क्वेश्चन बनता है कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया, इस प्रकार भी पूछा जाता है। ठीक है, वर्तमान में लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए कितने स्थानों पर आरक्षण है? सही आंसर है 84। संयुक्त राज्य अमेरिका पर आतंकवादी हमले को किस नाम से पुकारा जाता है? तो इसको कहते हैं नाइन इलेवन। ग्यारह सितंबर को हुआ था ये, ठीक है, नाइन इलेवन। बांग्लादेश की स्थापना कब हुई? तो 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश की स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कब हुई? सही आंसर है 1919 ईस्वी में, और इसके सदस्य थे 187। भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए? सही आंसर है 26 अगस्त 2002। जापान में अपनाया गया इसे 11 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को लागू लागू है ये आपका 16 फरवरी 2005 को। यह जलवायु परिवर्तन रोकने के लिए बनाया गया। विद्युत आवेश की एसआई मात्रक क्या होता है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है कूलाम। तापमान में वृद्धि से एक चालक की प्रतिरोधकता है, तो ये बढ़ेगी, ठीक है, बढ़ती है। एक प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रवृत्ति होती है, तो देखिए अल्प व ऋणात्मक होती है ये। एक सामान्य मानव नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृश्यता की अल्पतम यानी कम से कम दूरी कितनी है? तो यह है 25 मीटर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में एक रुपये के नोट कौन जारी करता है? सही आंसर है भारत सरकार। गेहूं की अर्धबामन किस्म का विकास किसने किया था? सही आंसर है नॉर्मन ई बोरलॉन्ग। बेकर पीस्ट का उपयोग कौन से खाद्य उत्पादन बनाने में किया जाता है? सही आंसर है ब्रेड में।
ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो देखिए सल्फर डाइऑक्साइड इसका आंसर हो जाएगा। और जो होती हैं वो कौन सी हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और जलवाष्प। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है तो ये होता है माइनस वन पॉइंट सिक्स दस की घात माइनस उन्नीस, ठीक है। दो आवेशित कणों के बीच की दूरी को दुगनी करने पर उनके बीच का बल हो जाता है, तो ये चार गुना हो जाता है। कौन सा प्रभाव प्रकाश की तरंगों की प्रगति को दर्शाता है? तो इसको बोलते हैं व्यतिकरण। प्रत्यक्ष कर होते हैं तो ये है देखिए निगम कर, संपत्ति कर और आयकर। अप्रत्यक्ष कर के उदाहरण क्या है? तो ये है सेवा कर और बैठ कर। हड़प्पा सभ्यता का कौन सा स्थल हरियाणा में है? तो यह है बनवाली, मिताथल और राखीगढ़ी। मनुस्मृति का संकलन कब हुआ था? तो मनुस्मृति का संकलन हुआ था 200 ईसा पूर्व में। बौद्ध धर्म में मुक्ति मार्ग यानी कि मोक्ष का साधन क्या है? तो ये है अष्टमार्ग, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? अष्टमार्ग। विजयनगर साम्राज्य का प्रथम राजवंश था। विजयनगर साम्राज्य का प्रथम राजवंश का नाम है संगम वंश। बाबर की आत्मकथा आत्मकथा का नाम क्या है? तो बाबर की आत्मकथा का नाम है बाबरनामा। इसे तुजुक ए बाबरी भी कहते हैं, ये तुर्की भाषा में लिखी गई। पहाड़िया लोग खेती के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग करते हैं? सही आंसर है कुदाल। 1977 ईस्वी से पहले भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो ये थी कलकत्ता में। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कब आरंभ किया था? तो 1940 से 1941 के मध्य अक्टूबर दिसंबर के मध्य में इसको शुरू किया गया था। मुस्लिम सांप्रदायिकता के उदय का मुख्य कारण क्या था? सही आंसर है वहाबी आंदोलन। सर सैयद अहमद खां द्वारा सांप्रदायिक प्रचार, अंग्रेजों की फूट डालो और राज करो की नीति। अखिल भारतीय हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई? तो ये हुई 1915 ईस्वी में और मदन मोहन मालवीय ने की थी। निर्दोष लोगों की हत्या से विभाजन था किसने कहा? तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्द हैं, ठीक है। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो ये हुआ डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अवस्था में। इसकी अध्यक्षता में ये अस्थायी अध्यक्ष भी कहे जाते हैं और ये 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। भारतीय संविधान कब पारित हुआ? देखिए पारित होने की बात कर रहा है तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को और लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। छब सॉरी छब्बीस नवंबर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ और लागू हुआ था 26 जनवरी 1950। इसका मतलब है बन के तैयार हो गया ये, ठीक है। भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो स्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। चौथी लोकसभा के चुनाव किस वर्ष हुए? तो 1967 में चौथी लोकसभा के चुनाव हुए थे। प्रथम लोकसभा के चुनाव किस वर्ष हुए? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन के मध्य प्रथम लोकसभा के चुनाव हुए थे। पांचवें आम चुनाव के बाद भारत के पीएम कौन बने? तो ये थी 1971 में बनी इंदिरा गांधी जी। कांग्रेस पार्टी द्वारा गरीबी हटाओ नारा कौन से लोकसभा चुनाव का प्रमुख था? तो ये था पांचवी लोकसभा का 1971 में। ठीक है, गरीबी हटाओ का नारा कांग्रेस पार्टी का ही नारा है।